हेलो दोस्तों ये एंबॉक्सिंग और रिवी वीडियो है जी वी सी वेंग मशीन का एनलोग का और बहुत सारे मैंने वेंग मशीन को कंपेर किया तो मुझे यही पता चला कि डिजिटल से बहतर एनलोग होती है क्योंकि डिजिटल के संसर वगेरा काफी जल्दी खराब हो जा वीडियो शेयर कीजिए तो जैसा देख पा रहे होंगे कि यह जी वी सी की ब्रांडिंग है परस्निल वेंग मशीन और यह मॉडल है जी वी सी डबल वन जीरो वन ए आई एसो सर्टिफाइड कंपनी है यह और यह कलर है ब्लैक जैसा कि आप देख रहे होंगे कि ब्लैक पे लगा हुआ है ब्लू कदर भी आता है लेकिन परस्नली मुझे ब्लैक ज्यादा अच्छा लगा तो यह भी आया इसको अन्बॉक्स करते हैं तो यह विंग मशीन है हमारी इसको निकाल लेते हैं और इसमें एक पुल और रिमॉफ दिस वायर बिफोर यूज देखते हैं सारे बॉक्स को पिनारे कर देते हैं टर्न दे स्केल टू जीरो विद एजस्टेबल नॉब ऑन दा साइड अव दे स्केल प्लेजियर स्केल अन्द यह सारी चीज़ें आप पड़ लीजेगा तो यह विंग मशीन है काफी मतलब भारी है यह पूरी बॉड़ी इसकी मिटल की है ल यह इसके साथ यूजर मैनुल है मेरा ख्याल है जीरो एजस्टर पूल एंड रिमूव तो वायर मैंने निकाल दिया था चेक करने के लिए यही पर लगा हुआ था एक वायर उसको पहले आप खीच करके निकाल देंगे और जैसा देख पार हैं जब आपके पास यह आएगी सब्सक्राइब के लोगा तरे दिशंगी जाने के लेकिन अधिकर जाए है और यह बिल्कुल सही और यह बड़ी अच्छी क्वालिटी है इस बिल्कुल स्लिप नहीं करेगा अच्छा मटिरियल है और देख पा रहे होंगे कि बिल्कुल साफ क्लीन अं क्लियर इसका वो वेक स्केल दिखाई दे रही है बिल्कुल साफ सुत्रा और पूरा ये मेटल फिनिश है बहुत ही रिजिट और इसमें रबर भी लगे हुए जिससे कि ये स्लिप नहीं करेगा चारो कॉर्नस पर और ये 120 किलोग्राम तक आपको वेट की रीडिंग दे पाएगा एक किलो से लेकर के 120 जैसा कि आप इस पर देख पा रहे हैं क्लीन कट लिखा हुआ है और बहुत ही बेजडीन ये मशीन लग रही है आप लोग इसे एक बार मैं इस्तमा बिल्कुल ठीक बता रहा है जैसा कि आप देख पा रहे होंगे और इसका साइज भी मीडियम है मेरे पैर काफी बड़े है मेरा पैर दस नंबर के करीब है अगर आप 6 या 7 नंबर या 8 नंबर होंगे तो आपको दिक्कत नहीं हो वैसे भी मेरा पैर पूरा अगर आप देख झाल झाल झाल